नमस्कार दोस्तों घिल्डियाल्स किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मेथी मटर मलाई की रेसिपी। ये खाने में जितनी स्वादिष्ट है, बनाने में उतनी ही आसान भी है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो कढ़ाई में डाल देंगे हम दो बड़े चम्मच तेल। अब तेल को हम गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच जीरा। अब जीरा को हम थोड़ा सा चटकने देंगे। अब इसमें डाल देंगे एक बड़ी इलायची, दो लौंग, तीन से चार काली मिर्च, एक टुकड़ा दालचीनी का। अब खड़े मसालों को हम थोड़ा सा पका लेंगे। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको मैंने बारीक काट लिया है। अब प्याज को हम तब तक पकाएँगे जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए। देखिए, प्याज का कलर चेंज हो गया है तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। पेस्ट को हम थोड़ी देर तक पका लेंगे जब तक कि इसका कच्चा पन्ना निकल जाए। तो थोड़ी देर हो गई है तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक कप हरी मटर। ये मैंने ताज़ी हरी मटर ली है। अब मटर को हम एक से दो मिनट तक अच्छे ढंग से भून लेंगे। इससे हमारी मटर जो है थोड़ी बहुत पक जाएगी और इससे सब्ज़ी में फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। अब मटर को मैंने भून लिया है तो अब मैं इसमें डाल दूँगी सूखे मसाले। तो इसमें मैंने डाली है एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिर्च, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा सब्ज़ी में। और साथ ही डाल देंगे दो टीस्पून धनिया पाउडर। अब सभी मसालों को हम धीमी आंच में एक मिनट तक भून लेंगे। तो एक मिनट तक मैंने मसालों को भून लिया तो मैं इसमें डाल दूँगी कद्दूकस किए हुए तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर हमारे जल्दी पक जाए तो अब इसमें डाल देंगे नमक। अब सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मटर को जल्दी गलाने के लिए इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। अब इसे ढककर पाँच मिनट तक लो फ्लेम में पका लेंगे। तो पाँच मिनट हो गए, ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। तो अब इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई मेथी। अब मेथी को हम सभी के साथ अच्छे ढंग से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। अब सब्ज़ी को हम थोड़ी देर ढककर पका लेंगे। थोड़ी देर हो गई है तो ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। सब्ज़ी हमारी पक गई है तो अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा गरम मसाला और साथ ही डाल दूँगी इसमें मलाई। ये मैंने घर की मलाई ली है, आप चाहे तो इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ छः से सात चम्मच मलाई ली है। देखिए सब्ज़ी में कितना अच्छा कलर आया है और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो इस तरीके से इस बार मेथी मलाई मटर की सब्ज़ी ज़रूर बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी गार्निश के लिए हरा धनिया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी नई वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।